So friends, Samsung आपने A30 और A50 के बाद अपने A-Series में एक नए स्मार्टफोन जल्दी लेकर आने वाला इंडियन मार्केट में जो की है Samsung Galaxy A60 तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगो इसी A60 के बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ So friends, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इस डिवाइस के डिस्प्ले के बारे में तो यहाँ पर डिस्प्ले के बारे में अगर मैं बात करूँ तो 6.7 इंच का एक सूपर एमूलेट पैनल आप लोगो देखने को मिल जाएगा इस डिवाइस में जो की Full HD प्लस को याने की 1080p इसको support करेगा उसके बाद बात कर लेते हैं, screen ratio की तो अगर मैं screen ratio की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोगोм 19.5 by 9 का ratio देखने को मिल जाएगा PPI की बात कर लेते हैं इस डिस्प्ले की तो यहाँ पर आप लोग को 385 की PPI देखने को मिल जाएगी साथी साथ मैं आप लोग को यहाँ पर एक चीज क्लियर कर देता हूँ यहाँ पर जो मैं अभी image यूज कर रहा हूँ यह Samsung Galaxy A50 का image है क्योंकि अभी तक Samsung Galaxy A60 का कोई भी official image सामने निकल कर नहीं आया है लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि इसका जो design है बिल्कुल A50 के ही design के तरह सेम होने वाला है सेम यहाँ पर आप लोग को build quality देखने को मिल जाएगी बस screen बड़ा होने वाला है लेकिन मैं आप लोग अच्छे से समझा पाऊं कि यह device कैसा दिखने वाला है इसलिए मैं इसका image यूस कर रहा हूँ A50 का चलिए उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं कि इस device में आप लोग को कौन सा OS देखने को मिल जाएगा तो OS के अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो यहाँ पर आप लोग को Android 9.0 याने की Android Pie का सपोर्ट देखने को मिल जागा साथ में आप लोग को Samsung One UI का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा जो कि Samsung का latest UI है तो यह काफी अच्छी बात है उसके बाद हम लोग चले चलते हैं CPU की तरब तो अगर मैं यहाँ पर CPU की बात करूं तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि यह जो device है यह Snapdragon की CPU के साथ आने वाला है मतलब Snapdragon के chipset के साथ आने वाला है और इसमें आप लोग को Snapdragon 675 का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा यह एक octa-core processor है जो की 11 nanometer की technology के साथ आता है और इसके जो 2 core है मतलब जो dual core है वो रन करते हैं 1.0 GHz पर और बागी के जो hexa-core है याने की 6 core है वो रन करते हैं 1.7 GHz की clock speed पर तो यह आप लोग को एक powerful processor देखने को मिल जाएगा आपके Samsung के device में उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं GPU की तो GPU की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आप लोग को endino का 612 का GPU देखने को मिल जाएगा जो कि एक powerful GPU है और आप अराम से इसमें heavy gaming कर पाएंगे चलिए उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं इसके fingerprint sensor के बारे में तो यहाँ पर भी आप लोग को A50 की तरह on screen fingerprint sensor देखने को मिल जाएगा तो यह काफी अच्छी चीज लगी मुझे चलिए उसके बाद बात कर लेते हैं आप लोग केमरा के बारे में तो यहाँ पर leaks के अनूसार यहाँ पर आप लोगो triple camera का slot देखने को मिल जाएगा बतलब triple camera आप लोगो देखने को मिल जाएगा, triple camera का support देखने को मिल जाएगा जिसमें आपका main camera होने वाला है 32 MP का 2nd camera होने वाला है 8 MP का जो की wide angle lens होने वाला है और जो 3rd camera होने वाला है वो होने वाला है 5 MP का जो की depth sensing के काम आने वाला है तो यहाँ पर भी आप लोगो triple camera का support देखने को मिल जाएगा तो यह काफी अच्छी बात है उसके बात कर लेते हैं front camera की तो यहाँ पर Samsung अपने front camera पर भी काफी ध्यान दे रहा है ताकि आप लोग अच्छी से अच्छी selfie ले पाएं तो यहाँ पर आप लोगो front camera में भी 32 MP का ही camera देखने को मिल जाएगा जिससे आप काफी अच्छी selfie ले सकता है उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं memory department की तो यह जो device है 6 GB RAM और 8 GB RAM दुनों ही option के साथ आने वाला है और दुनों ही option में आप लोगो 128 GB की storage देखने को मिल जाएगी तो कुछ ऐसा package आप लोगो मिलने वाला है आपके Samsung Galaxy A60 में उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं battery की तो यहाँ पर आप लोगो एक बड़ी battery देखने को मिल जाएगी यहाँ पर आप लोगो को A50 में जैसे आप लोगो 4000 mH की battery देखने को मिली है लेकिन A-series के अगर मैं बात करूँ तो A-series के सभी device में आप लोगो 4000 mH की battery देखने को मिली है लेकिन आप लोगो A60 में 4500 mH की battery देखने को मिल जाएगी with fast charging के साथ तो यह काफी अची बात है और C-type port भी आप लोगो देखने को मिल जाएगा इस device में उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं price के बारे में तो price अभी तक reveal नहीं किया गया है कोई भी यहाँ पर price की बात नहीं की गई है कि यह device कित्ते में आने वाला है लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इसका जो base variant है 6 GB वाला वो 24,990 रूपे में market में आना चाहिए ऐसा मुझे लगता है बाकि आप लोगों को यह device की price कित्ती होने चाहिए आप मुझे comment करके बता सकते हैं तो आप मुझे comment करके जरूर बताइएगा कि आप लोगों क्या लगता है यह device का price कित्ता होने चाहिए base variant का मतलब जो 6 GB और 128 GB वाला जो variant है उसका तो यहाँ पर overall कुछ इस तरीके का device हमारे सामने निकल के आने वाला है और इसका जो launch date है वो बोला जा रहा है कि next month second week में हो सकता है मतलब April 2019 ऐसा बताया गया है second week में यह launch हो सकता है तो इसकी हम लोग काफी इंतिजार है कि यह कब तक launch होता है तो इसके बारे में मैं और detail वीडियो आप लोग के लिए लेकर आ जाओंगा तो आज के वीडियो में बस इत्ता ही अगर आप लोग को यह वीडियो अच्छा लागा होगा यह device अच्छा लागा होगा तो इस वीडियो को लाइक कर दिजे शेयर कर दिजे कोई question हो तो आप हमें comment करके पूछ सकता है हमारे channel को subscribe करके bell icon को press कर लिजे क्योंकि मैं आप लोग के लिए नहीं वीडियोस लेकर आते रहता हूं तो आज के लिए बस इत्ताई जैहिन वन्दे मात्रम थैंक यू